नमस्कार दोस्तों, आप सभी को जैसा कि मालूम है कि शॉर्ट नोट्स की हम सीरीज़ चला रहे हैं। अगर आपने शॉर्ट नोट्स की सीरीज़ नहीं देखी है, modern history of India, ये हमने सब्जेक्ट शुरू किया हुआ है। तीन वीडियो मैंने पढ़ा दिए हैं टोटल। पहले वीडियो में यूरोपीय कंपनियों का भारत में आगमन, तो पुर्तगाली जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी, पुर्तगाली कंपनी के बारे में मैंने एक शॉर्ट नोट्स के माध्यम से सारी जानकारी दे दी है। और इसके बाद Dutch East India Company, Danish East India Company, फ्रांसीसी, इनके बारे में भी दूसरे वीडियो में मैंने आपको पढ़ा दिया है। देखिए, आप देख रहे होंगे डच के बाद भारत में अंग्रेज आए थे। अंग्रेज़ों के बारे में नहीं बताया था मैंने, क्योंकि अंग्रेज़ों के बारे में ही तो पूरा modern history है, तो उनके बारे में इम्तिहान से बढ़िया तरीके से पढ़ेंगे। तो ये दूसरा वीडियो था। तीसरे वीडियो में उत्तरकालीन मुग़ल शासक थे, वो मुग़ल शासकों के बारे में आपने पढ़ा जो औरंगज़ेब के बाद भारत में आए थे। तो औरंगज़ेब के बाद जो मुग़ल शासक थे उन्हें उत्तरकालीन मुग़ल शासक कहा जाता है। वो कमज़ोर हो गए थे सभी, तो वो आपने पढ़ लिया। और आज के इस वीडियो में अब अब अंग्रेज़ों के बारे में हम पढ़ना शुरू करेंगे। तो British East India company का भारत में आगमन यहाँ हम कंप्लीट कर देंगे, ठीक है। और कल कल वाले वीडियो में हम जो बंगाल के नवाब हैं और उनके बारे में पढ़ेंगे, और जो बंगाल के नवाब में और अंग्रेज़ों के बीच में क्या हुआ, क्या पूरी कहानी है वो समझेंगे। फ़िलहाल British East India company अभी इंग्लैंड में ही है, वहाँ से इसको इंडिया में लेकर आते हैं। तो ये शॉर्ट नोट्स के माध्यम से आप complete modern history पढ़ लेंगे। अब मैं आपको बता दूँ 80-90 प्रतिशत आपका ये पूरा कवर हो जाएगा। इससे फ़ायदा ये होगा कम समय में आपको बहुत सारी जानकारी मिल जाएगी, ठीक है। इसके बाद अगर डिटेल पार्ट भी आप पढ़ना चाहते हैं तो हमारे प्लेलिस्ट में modern history का डिटेल पार्ट है, वो भी पढ़ सकते हैं। तो ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत में आगमन, देखिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं जो भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी आई थी उसका मूल नाम क्या था? The Governor and Company of Merchants of Trading into the East Indies, ये इस कंपनी का ओरिजिनल नाम था। 1600 ईस्वी में इसको एलिजाबेथ, जो उस समय ब्रिटेन की महारानी थी एलिजाबेथ प्रथम, इन्होंने 1600 ईस्वी में इस कंपनी को 15 वर्षों के लिए अधिकार दिया कि जो पूर्व के देश हैं जैसे भारत, चाइना, इंडोनेशिया, इन देशों में आप व्यापार कर सकते हैं और व्यापार में आपका एकाधिकार होगा, मोनोपोली होगी आपकी। मतलब ब्रिटेन से कोई दूसरी कंपनी वहाँ पर जाकर व्यापार नहीं करेगी, आपको एकाधिकार दिया जाता है 15 सालों के लिए। लेकिन 1600 ईस्वी में जब इनको परमिशन मिली ना, तो ये कंपनी आई नहीं थी इंडिया में, उस समय आई नहीं इंडिया में। और 1603 में मृत्यु हो जाती है एलिजाबेथ प्रथम की, एलिजाबेथ प्रथम की। उसके बाद जेम्स प्रथम जो है महाराज बनते हैं, क्राउन पहनते हैं इंग्लैंड में। और 1608 ईस्वी में East India company India पहुँची, British East India company Surat बंदरगाह पर पहुँची। कैप्टन हॉकिंस आए थे सूरत बंदरगाह पर। किस जहाज़ से आई थी British East India company? Hector, Hector जहाज़, जिसे रेड ड्रैगन भी कहा जाता है। तो हेक्टर नामक जहाज़ से ये लोग भारत में आए थे और ये कैप्टन हॉकिंस 1609 ईस्वी में जहांगीर के दरबार में गया और जहांगीर के दरबार में उसने मुलाकात की। तो कहाँ पे गया था ये? आगरा गया था। तो ये कैप्टन हॉकिंस सूरत से आगरा गया था, 1609 ईस्वी में आगरा पहुँचा था, वहाँ पे जहांगीर से मुलाकात की। देखिए ये प्रश्न बनता है 1600 ईस्वी में जब कंपनी को व्यापार करने का एक एकाधिकार जब मिल गया था, उस समय इंडिया में कौन सा मुगल शासक था? तो अकबर था उस समय। अब चेंज होके आ गया है कौन? ये जहांगीर, ठीक है, अकबर का बेटा जहांगीर। इतनी बातें आप याद रखिएगा। अब भारत में जब ये अंग्रेज आए ना, जब उस जहांगीर के दरबार में पहुँचे तो जहांगीर से इन्होंने सूरत में फैक्ट्री खोलने की परमिशन तो ले ली, लेकिन सूरत में तुरंत फैक्ट्री नहीं खोल पाए, क्योंकि पुर्तगालियों का भी वहाँ पर वर्चस्व बना हुआ था। तो पुर्तगालियों के दबाव के कारण जहांगीर ने बाद में फैक्ट्री खोलने की जो परमिशन है वो रद्द कर दी। उसके बाद 1611 में इन्होंने टेम्परेरी फैक्ट्री खोल ली मसूलीपट्टनम में। 1611 में टेम्परेरी फैक्ट्री खोली मसूलीपट्टनम में। और उसके बाद याद रखिएगा कि तो सूरत में फैक्ट्री नहीं खोल पाए, उसके बाद इन्होंने 1611 में मसूलीपट्टनम में फैक्ट्री खोल ली। और 1612 ईस्वी में जब अंग्रेज़ों ने पुर्तगालियों को हरा दिया, स्वाली का युद्ध हुआ था, स्वाली नामक जगह पर स्वाली का युद्ध उसको बोलते हैं। उस युद्ध में जब हरा दिया अंग्रेज़ों ने औरंगजेब सॉरी पुर्तगालियों को, तब जहांगीर खुश हो गया और इम्प्रेस हो गया अंग्रेज़ों से, तो और सूरत में फैक्ट्री खोलने दिया। 1613 में सूरत में फैक्ट्री खोल ली अंग्रेज़ों ने, ठीक है। कहीं कहीं लिखा होता है पहली फैक्ट्री इन्होंने सूरत में खोली थी। याद रखिए सूरत में फैक्ट्री खोलने की परमिशन तो इनको मिल गई थी सबसे पहले, लेकिन ये खोल नहीं पाए थे, ठीक है। पहली फैक्ट्री इन्होंने मसूलीपट्टनम में ही खोली थी, उसके बाद सूरत में खोली। अब 1615 में जेम्स प्रथम, ये ब्रिटेन के सम्राट हैं, जेम्स प्रथम ने अपना राजदूत जो है जहांगीर के दरबार में भेजा 1615 ईस्वी में। Sir Thomas Roe, sir Thomas Roe को जेम्स प्रथम ने अपना राजदूत बनाकर इंडिया में भेजा।
इतनी बातें आप याद रखिए। उसके बाद बंगाल में पहली फैक्ट्री अंग्रेज़ों ने हुगली में खोली सोलह सौ इक्यावन। देखिए धीरे धीरे सबसे पहले बंगाल पर ही कब्जा करेंगे, बंगाल से ही शुरुआत करेंगे। तो सोलह सौ इक्यावन ईस्वी में हुगली में, बंगाल के हुगली में अंग्रेज़ों ने अपनी पहली फैक्ट्री खोली। इसके बाद सोलह सौ इकसठ ईस्वी में इंग्लैंड के जो राजा चार्ल्स थे और उन जो पुर्तगाल की महारानी कैथरीन, दोनों की शादी हो जाती है। और शादी हो जाती है तो जो पुर्तगाली थे उन्होंने दहेज में बम्बई दे दिया था चार्ल्स को। जो ब्रिटेन के महाराजा चार्ल्स थे इनको दहेज में बम्बई बंदरगाह मिल गई और यही बम्बई बंदरगाह ईस्ट इंडिया कंपनी को, British East India company को किराए पे दे दी। दस पाउंड वार्षिक किराया लेकर सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में बम्बई किराए पे दे दिया गया British East India company को। किसने दिया? चार्ल्स ने। जो राजा चार्ल्स हैं इन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी को ये बम्बई किराए पे दे दिया। बम्बई का जो वास्तविक संस्थापक है वो गैरोल्ड अंगियार को माना जाता है, गैरोल्ड अंगियार। और सोलह सौ छियासी में अंग्रेज़ों ने हुगली में बहुत लूटपाट की। जब ये बात औरंगजेब को पता लगी तो औरंगजेब ने गुस्से में आकर अंग्रेज़ों की सारी फैक्ट्री सीज कर दी और अंग्रेज़ों को यहाँ से भगा दिया। लेकिन बाद में जुर्माना देने के बाद उनको दोबारा से यहाँ पर फैक्ट्री खोलने की, व्यापार करने की अनुमति मिल गई। उसके बाद अंग्रेज़ों की किस्मत खुलती है सोलह सौ अट्ठानवे ईस्वी में। तीन जगह देखिए, तीन गांव हैं, सूतानती, कलिकाता और गोविंदपुर। इनकी ज़मींदारी इनको मिल जाती है। ये किस किसके द्वारा मिलती है ज़मींदारी? अजीमुश्शान जो बंगाल के सूबेदार थे, इन्होंने ही अंग्रेज़ों को सूतानती, कलिकाता और गोविंदपुर की ज़मींदारी दे दी। इन तीनों गांवों को मिलाकर इन्होंने कलकत्ता की स्थापना की। कलकत्ता की स्थापना किस अंग्रेज ने की? जॉब चार्नॉक ने, जॉब चार्नॉक, ठीक। और 1700 ईस्वी में कलकत्ता के अंदर फोर्ट विलियम किले की स्थापना या किला बनवाया गया अंग्रेजों के द्वारा। और 1715 ईस्वी में एक शिष्टमंडल जॉन सरमन की अध्यक्षता में मुगल दरबार में भेजा गया। ब्रिटेन से एक शिष्टमंडल भारत में आया 1715 ईस्वी में और मुगल दरबार में आया। फारूक शियर उस समय मुगल शासक था, औरंगजेब की मृत्यु हो गई थी। और फारूक शियर एक भयानक बीमारी से पीड़ित था और इस शिष्टमंडल में जॉन सरमन के साथ साथ कई और लोग थे। उसमें एक डॉक्टर भी था, एक चिकित्सक भी था, जिसका नाम था हैमिल्टन। हैमिल्टन ने फारूक शियर की बीमारी का इलाज कर दिया और फारूक शियर खुश होकर एक फरमान दे देता है जिसको शाही फरमान कहा जाता है। इसे British East India company के लिए मैग्ना कार्टा कहा गया है। तो इस फरमान में क्या था? तीन सौ रुपये देने हैं अंग्रेज़ों को, फारूक शियर को, उसके बदले इनको चुंगी मुक्त व्यापार करने का अधिकार मिल गया और दस्तखत का भी अधिकार मिल गया। मतलब तीन हज़ार रुपये के बदले में इनको पूरे बंगाल वाले इलाके में चुंगी मुक्त अधिकार मिल गया। कहीं भी चुंगी नहीं देना है, कहीं भी कोई टैक्स नहीं देना है, वैसे ही फ्री में व्यापार करना है। और दस्तक का भी अधिकार दे दिया अंग्रेज़ों ने, मतलब दस्तक जैसे साइन हो गया, अंग्रेज़ों ने साइन करके अगर दिया हुआ है तो कहीं कोई भी बंगाल का नवाब हो, बंगाल के नवाब के सेना के अधीन जो सैनिक हों, चाहे मुग़ल सेना के अधिकारी हों, कोई भी उसको रोक टोक नहीं करेगा और मुक फ्रीली व्यापार करने का अधिकार मिल गया। और इसी दस्तक का अंग्रेज़ों ने बहुत मिसयूज़ किया, बहुत गलत इस्तेमाल किया। तो ये आपको समझ में आ गया, ये शाही फरमान हो गया। इसके बाद अंग्रेज़ों को पैर जमाने का अधिकार यहाँ मिल गया बंगाल में। अब कल वाले वीडियो में बंगाल के नवाबों के बारे में पढ़ेंगे, तब देखेंगे आप बंगाल के अंदर कैसे कैसे बंगाल के नवाबों को डोमिनेट करना शुरू करते हैं अंग्रेज़, और प्लासी का युद्ध, बक्सर के युद्ध के बाद वो पूरे बंगाल पर कब्जा कर लेते हैं और धीरे धीरे पूरे भारत पर कब्जा कर लेते हैं। वो कहानी अगले वीडियो में आप देखेंगे। ये तो देखिए शॉर्ट नोट्स हैं। अगर आप सभी बच्चों को डिटेल नोट्स चाहिए जीएस के, बहुत बढ़िया हैंड रिटन जो जीएस के नोट्स चाहिए तो shri education ऐप आप डाउनलोड कर लीजिए। S H R I E D U C A T I O N education application को डाउनलोड कर लीजिए। वहाँ में स्टोर सेक्शन में जाइएगा, इस एप्लीकेशन के स्टोर सेक्शन में जाइएगा, सभी जीएस के क्लास नोट्स सीरियल वाइज पड़े हुए हैं, ले लीजिएगा। इसके अलावा अगर कोई डाउट रह जाता है, seven triple eight double seven four two four five WhatsApp number है, यहाँ पर आप पूछ सकते हैं। हम आपसे मुलाकात करेंगे अगले एपिसोड में। नमस्कार।